इंदूर की विधानसबर शेत्र एक में वाड क्रमांक बारा के महराणा प्रताप नगर में प्रेम आश्रय वृधा अश्रम संचालित हो रहा है जहां दस वृधजन हैं जिसमें से एक वृध महिला की बीते दिन गुमशुद्गीद होने पर विवाद की स्थती बन गई आश्रम संचालित नीलम दूबे की माने तो बीती शाम एक व्रेद को शेत्र की पारशद सीमा कृष्ण वल्लब डावी के बैटे निलेश द्वारा बाहर ले जाया गया है और पारशद के बेटे से आश्रम संचालित को जान का खत्रा है वही मामले में पारशद पती ने पार्षत पती को बताया कि उसके साथ मारविट होती है उससे किसी तरह आश्रम से मुक्त करवा दिया जाए जहां वृध्धा का कहना है कि वह मरजी से बाहर आई है और आश्रम संचालन पर वृध्धा ने कई तरह के आरोप भी लगाये हैं वहीं भाजपा नेता कृष्ण वल्लब डाबी ने कहा कि यहां आश्रम अवेद रूप से संचालित हो रहा है जिसमें कथे तोर पर बुजूर्ग महिलाओं को परिशान किया जाता है वहीं आश्रम संचालक सहित अन्य स्टाफ पर उन्होंने अवेद गतिवीधी संचालित करने का आरोप भी लगाया है बता दे कि उक्त आश्रम भाजपा के एक नेता की संरक्षन में चल रहा है कि आश्रम की जमिन को लेकर पार्शद और आश्रम संचालक में लंबे समय से विवाद के स्थती बनी हुई है जिसके चलते यह विवाद के स्थती बनी हुई है मजोरी रोटा भी खवा रहे हैं यह विवाद के स्थती बनी हुई है यह ज़ी है जप्ती नहीं हाख पुदिन आई है यह पासके बोला दो है मजोरी ज़ी ज़ीवाद के स्थती बोला कि आप लुगों को नी ओर इनके साथ मार्पीट की जा रही है और यह थोड के रहा है कि इनके साथ मार्पीट की जा रही है वर अब ये मुहां से आज अपनी जान बचा के भाग तुपर मतरम यह यहां से भाग के आ चुके हैं और अब इनका हमने इंटर्व लिया है तो इनमें इन्होंने शारी बाते बता ही है कि इन पर जूल मौ रहा है महाँ पर और इन लोगों को भोजन ने जाए रहा है क्या नाम है मतरम नाम बता हो और अगे पिये क्या चलो आप बता हो आगे अगे बता हो आपका नाम मेरा अब दुर्गेज दवे हैं यह आपके पास कैसे है यह जए वजरंग सेना काई करता हूं और मैं यहां से आ रहागा यह माताराव वहां से बहाद के रस्ते में आई है इन्हेंने मुझे अपनी विपत्ती और आपत्ती जो इनके साथ गटा है यह इन्हें मुझे बताया है उस माध्यम से मेने चेनव लालों को बुलाया है वो इनकी सूचना इनसे देखे और आज इनका इंटर्व्यू किया जा रहा है आपका नाम मेरा नाम दुर्गेश दवे जय बजरं सेना इंटर्व से आशिश तिवारी किये रिपोर्ट